Hello students, in today's lecture we are gonna talk about the gaseous exchange in fishes. Gaseous exchange के लिए स्टूडेंट्स हमारे पास दो मीडियम होते हैं, या तो एयर या फिर वाटर का मीडियम। एयर मीडियम में जो स्ट्रक्चर Gaseous Exchange करता है उसको कहते हैं लंग्स, और जो वाटर या एक्वेटिक मीडियम में Gaseous Exchange करता है उसको कहते हैं Gills. सारी की सारी फिशेज़ में Gills प्रेजेंट होते हैं एक्सेप्ट लंग फिशेज़, जिनमें Gills के साथ साथ लंग्स भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, हमने देखा था। अब स्टूडेंट्स जो वाटर है, वाटर में एयर की कंपैरिजन कम ऑक्सीजन होती है। ठीक है, तो कितनी कम होती है? Water contains less than 2.5% of the oxygen present in air. अब इतने कम लेवल ऑफ ऑक्सीजन को, इतना जो एडिकेट लेवल है, मुनासिब सा लेवल है, इसको मेंटेन करने के लिए अपने ब्लड स्ट्रीम में फिशेस क्या करती हैं, इनके पास ऐसा कोई मैकेनिज़्म होना चाहिए कि ये ज़्यादा से ज़्यादा जो वाटर है ना वो पास करें, large quantities of water across gill surfaces. अब इनके अंदर जो गिल स्ट्रक्चर होता है, गिल के ऊपर वैस्कुलर सर्फेसिस होती हैं, तो उन वैस्कुलर सर्फेसिस से ये ज़्यादा से ज़्यादा वाटर पास करें ताकि ये वो जो स्मॉल अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है उसको एक्सट्रैक्ट कर सकें वाटर में से। जो ऑक्सीजन डिज़ोल्व हुई होती है वाटर से, ये डिफ्यूजन के थ्रू ये ब्लड में आ जाती है। अब स्टूडेंट्स Gills में से जो है वो Gaseous Exchange का प्रोसेस होना है, इसके लिए इनको वाटर की ज़रूरत है। अब वाटर जो है वो माउथ के ज़रिए आएगा उनकी बॉडी में, ठीक है, तो वाटर को बॉडी के अंदर लाने के लिए भी जो है वो डिफरेंट मैकेनिज्म है, डिफरेंट प्रोसेसेस हैं। तो फर्स्ट हम देखते हैं that is muscular pumping mechanism, एक ऐसा पंपिंग मैकेनिज्म जिसको मसल्स कंट्रोल कर रहे हैं। ठीक है, ये मोस्टली जो फिशेज़ होती हैं वो ये मैकेनिज्म शो करती हैं। इसमें क्या होता है कि वाटर जो होता है वो माउथ से एंटर होते हुए फेरिंग्स से एंटर जाता है, फेरिंग्स से होके और फिर वहाँ से gills, over the gills, gills से मूव करता है और फिर जो है वो यानी कि माउथ से ओपन हो रहा है, माउथ से गुजरता गुजरता फेरिंग्स से, फेरिंग्स से Gills में, और Gills में जब Gaseous Exchange होगा तो फिर वो वाटर जो है जो गिल की ओपनिंग्स हैं उससे फ़िश की बॉडी से आउट हो जाएगा, बाहर चला जाएगा। Now how does this muscular pumping mechanism work? अब ये वर्क कैसे करता है? अब स्टूडेंट्स मसल प्रेजेंट होते हैं जो फेरिंग्स को सराउंड करते हैं। ठीक है, हमें पता है फेरिंग्स का पोर्शन जो होता है वो इसोफेगस से पहले होता है। फेरिंग्स और जो ओपर्कुलर कैविटी, अब ओपर्कुलर कैविटी क्या है अब स्टूडेंट्स, ये है जो है वो ये फिश का अगर आप स्ट्रक्चर देखें, इसकी बॉडी में ये जो स्ट्रक्चर है ये Gills प्रेजेंट है। ठीक है, अब ये तो Gills हैं, लेकिन ये साथ जो ये स्टार्ट में इसका माउथ है, माउथ के बाद ज़ाहिर है फेरिंग्स आएगी, फिर इसोफेगस, तो फेरिंग्स के साथ जो है वो दोनों साइड्स पे जो बॉडी में है ना Gills हैं। अब जो Gills, ठीक है, तो वो हमने देखा कि जब माउथ में से वाटर एंटर होगा तो फिर फेरिंग्स से, फेरिंग्स से फिर ओवर the Gills और Gaseous Exchange हो जाएगी।
अब जो मसल्स हैं ये किधर प्रेजेंट हैं, ये सराउंड कर रहे हैं उस फेरिंग्स को और अपर्कुलर कैविटी को। अब अपर्कुलर कैविटी किधर प्रेजेंट है, ये जो Gills हैं, ठीक है, और Gills और अपर्क्यूलम। अपर्क्यूलम क्या होता है बेसिकली स्टूडेंट्स, जो अपर्क्यूलम है ये गिल की कवरिंग है, गिल को कवर करने वाला एक स्ट्रक्चर होता है, उसको कहते हैं अपर्क्यूलम, ठीक है। तो यानी कि ये Gills है ना, ये ऐसे नहीं प्रेजेंट होते। अब हमने देखा था कि जो कार्टिलेजिनस फिशेज़ हैं कॉन्ड्रिक्थीज के मेंबर्स, उनमें अपर्क्यूलम एबसेंट था, ठीक है। तो ये जो अपर्क्यूलम है ये बोनी फिशेज़ का करेक्टर है। तो इनमें जो अपर्क्यूलम होता है, बोनी अपर्क्यूलम, इसके और Gills के दरमियान जो कैविटी होती है उसको कहते हैं अपर्कुलर कैविटी। इस कैविटी को और फेरिंग्स के जो मसल्स सराउंड कर रहे होते हैं, इनकी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन से वाटर जो है वो माउथ में एंटर होता है, ठीक है। तो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इन ये जो इनका माउथ का फ्लोर होता है ये उसको जो है वो लोअर कर लेते हैं, ठीक है। लोअर करते हैं तो वाटर एंटर हो जाता है। इसी तरह से जब वो रेज करेंगे तो जो Gills की ओपनिंग्स हैं उसके थ्रू वाटर जो है वो बाहर मूव कर जाएगा बॉडी से, ठीक है। इस तरह से स्टूडेंट्स ये जो मसल्स हैं इनकी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन से मस्कुलर पंपिंग मैकेनिज्म वर्क करता है, इसके थ्रू जो है वो Gaseous Exchange होती हैं। अब ये मोस्टली फिशेज़ ये मैकेनिज्म शो करती हैं। अब एक और प्रोसेस है जिसके थ्रू फिशेज़ जो हैं वो वाटर एंटर करती हैं। हमने देखा था, हमने इसका है कि डिफरेंट जो है वो मैकेनिज्म्स हैं, डिफरेंट प्रोसेस हैं जिसके थ्रू वो वाटर को एंटर करेंगी। तो सेकंड कौन सा है, Ram Ventilation. अब स्टूडेंट्स Ram Ventilation में कोई भी मसल्स मस्कुलर पंपिंग नहीं हो रही, ठीक है। ये सिंपल एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें फिशेज़ जो हैं वो कॉन्टीन्यूसली वाटर में स्विम करती हैं by holding their mouth open, ठीक है। अपना माउथ ओपन करते हुए जो है वो स्विमिंग करती रहेंगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो वाटर है वो उनके माउथ में एंटर हो और माउथ में जाने के बाद जो है वो Gills में से पास करे और वहाँ पे वैस्कुलर सर्फेसिस के साथ Gaseous Exchange हो, ठीक है। तो ये क्या है, मेंटेनेंस ऑफ वाटर फ्लो है by holding their mouth open while swimming. इसके एग्जांपल में आते हैं इलास्मोब्रैंक्स जो कि कार्टिलेजिनस फिशेज़ हैं, ठीक है, और ओपन ओशन बोनी फिशेज़ हैं जिसमें ट्यूना की एग्जांपल आती है, ये शो करती हैं Ram Ventilation. और जो कार्टिलेजिनस फिशेज़ उसमें आती हैं शार्क्स, स्केट्स, रेज, तो जो शार्क्स होती हैं वो भी Ram Ventilation का फिनोमिना शो करती हैं। अब जो इलास्मोब्रैंक्स होती है ना, इनके पास अपर्क्यूला नहीं होता। अब जाहिर सी बात है, हमने देखा कि जो फेरिंग्स और अपर्कुलर कैविटी को मसल सराउंड करते हैं वो तो मस्कुलर पंपिंग मैकेनिज्म शो करते हैं, लेकिन इनके पास इलास्मोब्रैंक्स के पास अपर्क्यूला ही नहीं होगा, एब्सेंट होगा, ठीक है। जब अपर्क्यूला नहीं होगा, अपर्क्यूलम नहीं होगा, ठीक है, अपर्क्यूला जो है वो प्लूरल है अपर्क्यूलम का, तो जब अपर्क्यूलम एब्सेंट होगा तो जाहिर सी बात है डेफिनेटली इनमें अपर्क्यूलम कैविटी भी नहीं होगी। तो जब अपर्क्यूलम कैविटी नहीं है तो फिर वो कैसे पंपिंग मैकेनिज्म शो करेंगे। इस वजह से जो है वो इनके पास अपर्क्यूला भी नहीं होता और जो है वो ये Ram Ventilation का प्रोसेस शो करते हैं। और काफ़ी जो मेंबर्स हैं, कुछ शार्क्स हैं, वो कॉन्टीन्यूसली जो है वो मूव करती रहती है, स्विमिंग करती रहती है अपना माउथ ओपन करके, ताकि जो है वाटर मूव करे और Gaseous Exchange होती रहे। ठीक है, कुछ Ram Ventilation शो करेंगे और कुछ जो हैं वो बाकी जो है कुछ पंपिंग मैकेनिज्म जैसे कि हमने देखा वो शो करें वो शो करेंगे। इसके अलावा कुछ फिशेज ऐसी भी होती हैं स्टूडेंट्स जिनके Gills में छोटे छोटे सुराख होते हैं और उन सुराख को कहते हैं गिल बार्स। ठीक है, जिनके Gills में होल्स होते हैं, छोटे छोटे स्मॉल होल्स, और वो गिल बार्स होते हैं और उनमें ना वो ऐसे ये गिल बाल्स होते हैं, इनके इन इनका एक्सटर्नल जो है ना वो इनमें फ्लैप्स होते हैं, एक्सटर्नल फ्लैप्स, एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि जब क्लोज होता है तो एक कैविटी बना देता है। ठीक है, और ये कैविटी बिल्कुल पर्कुलर कैविटी की तरह मिलती जुलती होती है जैसे कि दूसरी फिशेज़ हैं। तो जो ये गिल बार्स होती हैं इनमें जो है वो वाटर इनके थ्रू एंटर होता है। अब उसके अलावा अब उसके अलावा स्टूडेंट्स कुछ जो हैं वो ऐसी भी स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको स्पाइरल्स कहते हैं या स्पाइरिकल्स। अब स्पाइरिकल्स क्या होते हैं? ये मॉडिफिकेशन है फेरेंजियल स्लिट्स की। जो फेरेंक्स हैं उसके अंदर ओपनिंग्स होती हैं उसको कहते हैं फेरेंजियल स्लिट्स। ठीक है, और फेरेंजियल स्लिट्स की जो है वो मॉडिफिकेशन हुई होती है और ये आप कह लें कि छोटे छोटे जो हैं वो सुराख होते हैं जस्ट बिहाइंड द आइज़। कुछ फिशेज़ में आइज़ के पीछे वाली साइड पे कुछ जो है वो फेरेंजियल स्लिट्स होती हैं, स्मॉल ओपनिंग्स ओपनिंग्स होती हैं, उनको कहते हैं स्पाइरकल्स। ठीक है, और इनका फंक्शन क्या होता है कि ये एक अल्टरनेट रूट प्रोवाइड कर रही होती है वाटर एंटरिंग का फेरेंक्स में, यानी कि एक तो वाटर जो है माउथ के ज़रिए एंटर हो रहा है, एक तो वो रूट है, एक सेकंड जो है कुछ फिशेज़ में स्पाइरकल्स प्रेजेंट होती हैं, स्मॉल ओपनिंग्स होती हैं जस्ट बिहाइंड द आइज़. ठीक है, कुछ इलाज्मोब्रैंक्स में होती हैं ये, तो ये एक अल्टरनेट रूट, एक एडिशनल रूट प्रोवाइड कर रही होती है वाटर एंटरिंग का फेरेंक्स। स्टूडेंट्स हमने देख लिया कि Gills के थ्रू जो है वो वाटर गैस जो है वो Gaseous Exchange होती है। ठीक है, वाटर में से जो है वो ऑक्सीजन जो है वो ब्लड में आती है और ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में जाती है। अब हम गिल का स्ट्रक्चर देखने लगे हैं। इससे पहले तो हमने वो मैकेनिज्म देखे जिनके थ्रू वाटर उनकी बॉडी में एंटर होता है। अब हम गिल का स्ट्रक्चर देखने लगे हैं जहाँ पे एक्चुअल जो है वो Gaseous Exchange होनी है अक्रॉस द वैस्कुलर सर्फेसिस। अब स्टूडेंट्स Gills के अंदर जो है वो ऐसा सपोर्टिंग स्ट्रक्चर जो उसको सपोर्ट कर रहा है, गिल फिलामेंट्स को सपोर्ट कर रहा है, उसको कहते हैं गिल विजरल या फिर गिल आर्चिस। ठीक है, जो Gills को सपोर्ट करता है। सेकेंडली स्टूडेंट्स जो जो यही गिल आर्चीज़ है ना, इन गिल आर्चीज़ से एक पोर्शन एक्सटेंड हुआ होता है। फॉर एग्जांपल आप इस डायग्राम में अगर देखें, इस डायग्राम में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये वाला स्टूडेंट, ये वाला, ये है गिल आर्च का, ठीक है, ये गिल आर्च है, ये ये सपोर्ट कर रहा है गिल को, पूरे के पूरे गिल को, ठीक है, ये गिल आर्च है। अब आप यहाँ पे देखें, ये गिल आर्चिस में जो है वो, ये अगर गिल आर्चिज हैं, ये वाली, ये गिल आर्चिज हैं, और गिल आर्चिज से पोर्शन जो है कुछ एक्सटेंड हुआ हुआ है और उस एक्सटेंडेड पोर्शन को कहा गया गिल फिलामेंट्स, ठीक है। गिल फिलामेंट्स क्या हैं? गिल आर्चिज से हर एक गिल आर्च से जो है वो एक्सटेंडेड पोर्शन जो हुआ हुआ है उसको कहते हैं गिल फिलामेंट्स। और इस गिला गिल, गिल फिलामेंट्स के अंदर अगर हम इनको फर्दर देखें ना, फर्दर यहाँ पे स्टूडेंट्स, तो ये आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि ये जो गिल फिलामेंट्स है इसके अंदर फर्दर फेरेंजियल लैमेली है, यानी कि गिल फिलामेंट्स के अंदर जो है ना वो वेस्कुलर सर्फेसिस होती हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, कैपिलरीज होती हैं, और ऐस, ऐसा स्ट्रक्चर जिसके अंदर जो है वो ऐसा ऐसा गिल फिलामेंट जिसमें जो है वो ब्लड वेसल्स हैं, कैपिलरीज हैं, उसको कहते हैं फेरेंजियल लैमेली, ठीक है। इसके अंदर वेस्कुलर फोल्ड्स हैं एपिथेलियम, उसको कहते हैं फेरेंजियल लैमेली। अब एक्चुअल में स्टूडेंट्स इस फेरेंजियल लैमेला में ही Gaseous Exchange हो रही है, ठीक है। जैसे हमारी बॉडी में एल्वियोलाई एक वो पॉइंट था जहाँ एक स्ट्रक्चर था जहाँ पे जो है वो अल्टीमेटली Gaseous Exchange हो रही है, इसी तरह फ़िश की बॉडी में जो गिल का स्ट्रक्चर है फेरेंजियल लैमेला में जो है वो Gaseous Exchange का प्रोसेस होता है। अब जैसे हमारी बॉडी में सारी की सारी आर्टरीज जो थी वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती थी, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी थी that carries deoxygenated blood. इसी तरह से जो फिशेज़ हैं इनके गिल स्ट्रक्चर में क्या होता है कि जो ब्रैंकियल आर्टरीज होती है ना, ब्रैंकिया का वर्ड एसोसिएटेड है Gills के नाम के साथ, तो जो ब्रैंकियल आर्टरीज है ऐसी आर्टरीज जो कि ब्लड लेके जा रही है Gills की तरफ, जाहिर के जाहिर सी बात है Gills की तरफ वो ब्लड लेके जाएंगे जिसने ऑक्सीजनेशन जिसकी होनी है, जिसमें ऑक्सीजन ऐड होनी है, तो वो आर्टरीज होंगी ब्रैंकियल आर्टरीज, क्योंकि उसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, ठीक है। फिर ये आर्टरीज जो हैं ये ब्रेक होंगी, ये कैपिलरी बेड्स में, यानी कि कैपिलरीज में ओपन होंगी, कहाँ पे? फेरेंजियल लैमेली में, फेरेंजियल लैमेली में जहाँ पे Gaseous Exchange का प्रोसेस होना है। अब सिंपल सी बात है, आपने ये माइंड में रखना है कि जो Gaseous Exchange का प्रोसेस है वो होता है counter current exchange mechanism. What is counter current exchange mechanism? ये एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें अपोजिट डायरेक्शन में जो है वो फ्लूइड की मूवमेंट होती है। फॉर एग्जांपल ये जो है वाटर की मूवमेंट देख लें कि इस डायरेक्शन में हो रही है, अगर वाटर की मूवमेंट इस डायरेक्शन में हो रही है तो ब्लड की मूवमेंट अपोजिट डायरेक्शन में होगी, ठीक है। इस ये एक एफिशिएंट वे है। ऑपोजिट में जो है वो आप कहीं भी काउंटर करंट का वर्ड देख लें तो ये जो काउंटर करंट का मैकेनिज्म होता है वो कोई भी अगर प्रोसेस हो रहा है उसको इन्हेंस करता है, उसको एफिशिएंट बनाता है, ज़्यादा एक्टिव बनाता है। तो ज़्यादा ये नहीं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो Gaseous Exchange होगी through counter current exchange mechanism. आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे वाटर फ्लो, ये वाटर फ्लो की डायरेक्शन है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये रेड लाइंस में रेड जो डॉट्स हैं ये ब्लड के फ्लो की डायरेक्शन है, जो कि ऑपोजिट है, ठीक है। इस ऑपोजिट डायरेक्शन जो मूवमेंट हो रही है इसको कहते हैं काउंटर करंट एक्सचेंज मैकेनिज्म, यानी कि ऑपोजिट जो है वाटर अगर एक साइड से आ रहा है तो उसमें ऑक्सीजन जो है एक कंसनट्रेशन ग्रेडियंट एस्टेब्लिश हो जाएगा, वहाँ से ऑक्सीजन जो है वो ब्लड में जाएगी क्योंकि ब्लड में लो लेवल ऑफ ऑक्सीजन है, और दूसरी तरफ से ब्लड मूव करता हुआ आ रहा है उसमें लेस ऑक्सीजन है, वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड इसमें ज़्यादा है, तो ब्लड से वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड जाएगी अक्रॉस द कंसनट्रेशन ग्रेडियंट, और वाटर से ब्लड में ऑक्सीजन आएगी इस कंसनट्रेशन ग्रेडियंट के तहत, ठीक है। तो इस तरह से दोनों साइड्स पे लैमिलर एपिथेलियम जो है ना उसकी दोनों साइड्स पे जो है वो ये ब्लड और वाटर जो है अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे और इनकी Gaseous Exchange होगी by the counter current exchange mechanism. ये एक एफिशिएंट गैस एक्सचेंज मैकेनिज्म है जो कि कंसनट्रेशन ग्रेडियंट को मेंटेन करता है over the entire length of the capillary bed. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे ये एक डायग्राम है, ये सिंपल शो कर रही है कि एक पैरेलल चीज़ होती है जो सेम डायरेक्शन में मूव कर रही हो, ठीक है। अब और जो ऑपोजिट होती है ना, ऑपोजिट या काउंटर करंट जिसको हमने बोला है वो वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होती है। अब यहाँ पे देखें ये जो पैरेलल हैं, अब ये जो एक सिंगल एरो है ना ये सारे पैरेलल को शो कर रहे हैं और ये जो डबल आ रहे हैं ये काउंटर करंट को। तो जो सिंगल एरो आप देख लें कि उसमें Gaseous Exchange कम है as compare to the counter current. जो अपोजिट है उसमें fifty percent fifty percent efficient जो है वो गैस एक्सचेंज हो रहा है तो the counter current exchange mechanism. अब students it was all about the gaseous exchange in fishes. We have seen some mechanisms uh, that exhibits by the fishes, that how these fishes enter water into their mouth, and then we have seen, uh, we have studied uh, about the gills, their structure and uh, their function. If you like this video then do like, subscribe and comment, and if you have any question then do let me know in the comment section and share this video with your friends. Thank you.